voltage double circuit, जितना हम voltage input नो provide करेंगे, हमें output में उसका double मिलेगा, अब हम डोनों का output चेक करेंगे पारलल, तो यह हमें 3-word approach दिखाईएगा, randomly switching करेंगे, तो यह on-off on-off होता रहेगा, हेलो फ्रेंज आए पृस्विकमार, यह वाचिए में अखरावधी, वेल्कम त वानगर कुछ 4700μF, 50V capacitor, double pole double terminal switch, 9V battery, 4V battery, 1.5V battery, connecting wires, multimeter, 1 LED सबसे बढ़े capsule लेंगे जो positive है capsule रखा upper side रखना है और जो negative है उसे lower side same दूसरी गरे साथ भी करेंगे positive upper side negative lower side अब इसको fix कर लेंगे कापसिटर को fix करने के बाद इसके टामिलोस को फोल्ड करने के बाद यह सेंटर में जो connection है दूनों कापसिटर का इसे solder कर लेंगे solder कर लिया हम switch है connection करेंगे lower capacitor का positive negative battery का positive negative upper capacitor का positive negative so switch के connection करेंगे उसका negative है switch के इन दो टोनों को sort करेंगे यह हमें supply switch करने में help करेगा positive negative negative positive अब हम अपार कापसिटर का connection करेंगे switch के साथ center का connection करेंगे switch के साथ करेंगे negative connection करेंगे switch के साथ और जो capacitor connections थे, वो पूरे हो चुके है, अब मैं इसमें जो center वाले दो pins है, उसमें supply connection करना है, दो wire solder के लिए निकाल देंगे, battery connection करने के लिए, बड़ा connection होगया battery का, अब मैं इसमें, output connection लेने के लिए wire connect करेंगे, अब इन wires को range करने के बाद, जो दो wires है, यह battery connect होगया, positive negative यह दो wires है, यहाँ battery connect करेंगे, अब मैं आपको इसकी working बताऊँगा, हमने इसमें 1.5 volt की supply add की है, voltage double circuit, मतलब जो जितना हम voltage provide करेंगे, जितना हम voltage input नों provide करेंगे, हमें output में उसका double मिलेगा, उसका double voltage मिलेगा, जो हम V voltage provide करा रहे है, बस V out जो होगा, वो double होगा, V in से, तो हमने वह पर 1.5 volt product करा है, इसमें हमने दो capacitor use किया है, same value के, 47 and a microfret, 50 volt, एक switch use किया है, double pole, double terminal switch, switching करने के लिए, यह हम switch use कर रहे है, जो date 1.5 volt की supply है, उसको C1 और C2 में switch करने के लिए, randomly हम switch करेंगे, C1 to C2, C2 to C1, इस सप्प्लाई से क्या होगा, हम इसको दोनों capacitor को sequence wise charge करेंगे, और पहले लिए discharge करेंगे, दोनों को plus करेंगे, जो मना 1.5 volt की supply है, उससे पहले हम C1 को charge करेंगे, 1.5 volt से, फिर हम C2 को charge करेंगे, 1.5 volt से, फिर जो दोनों का voltage है, उसको हम पहले लिए output ले लेंगे, plus करके, हम पास 3 volt मिल जाए, अब हमने C1 पसे रट कर रहा है, हम पहले बैटरी का चेक करते हैं, बैटरी का voltage, 1.6 बैटरी का voltage, अब हमने स्विच सेलेट कर रहा है, वो C1 पर कर रहा है, तो अब C1 का voltage चेक करेंगे, यह भी बैटरी इतना 1.65 volt चार्ज हो चुका है, जो मारा C2 है, जो मारा C2 है, 0 volt, जैसे हम स्विच को C2 में स्विच करेंगे, तो यह हमारा 1.6 volt चार्ज हो चुका है, अब यह भी, इसमें हमने 1.6 volt की सप्राइग दे दिये, तो अब यह भी हमारा 1.6 volt चार्ज हो चुका है, अब हम दोनों का जो output चेक कर लेंगे पहलाल, तो यह हमें 3 volt approach दिखाईएगा, अब बस, 3.3 volt दिखा रहा है, यह हमारा voltage डवलाग सर्किट, अब यह भी इसमें load करके दिखाऊँगा आपको, मैंने इसमें अब लेड करेंट कर दिया है, अब यह हमेंने select C2 को कर रहा है, तो जो हमारा 1.6 volt है, पर जो हमारा C1 है, वो 0 है, जैसे हम इस पर C1 पर move करेंगे, C1 पर switch करेंगे, तो जो हमारा C1 है, वो चार्ज जाएगा 1.6 volt, C2 भी 1.6 volt चार्ज होगा, दोनों discharge करेंगे, तो LED गलो करेंगा, कुछ सेकंड लिए जितना चार्ज यह स्टोर कर पाएगा, वो गलो करा देगा जैसे इसका पुराचा discharge जाएगा, वो additive बंद हो जाएगी, अपने देखा, हलका सा blink हुआ, वैसे में अगर वापस, अब C2 है, वो fully discharge हो चुका है, C1 में supply जा रही है, यह अभी charge है, वैसे switch करूँगा, यह भी charge होगा, जो इसका charge बचेगा, वो discharge हो जाएगा, randomly switching करेंगे, तो यह on-off, on-off होता रहेगा, जो हम switching कर रहे हैं, अगर हम switching fast करें, तो हम काफी fast charge, discharge, charge, discharge कर सकते हैं, इससे क्या होगा, identity glow रहेगी, जाए टाइम दर, अभी हम जो switching कर रहे हैं, वो manually कर रहे हैं, आप देख रहे हो, कि switching अगर हम fast करें, तो LED glow हो सकते हैं, 1.6V से LED glow नहीं हो रहे हैं, जैसे हम 3V कर रहे हैं, LED glow कर जारी है, यह switching है, जब इस वीडियो का पार्ट 2 बनाऊंगा, उसमें मैं आपको बताऊंगा, एक transistor का use करके हम switching करेंगे, उसमें हम switching circuit add करेंगे, जिससे हमें कोई manually switching करेंगे, जो रोत नहीं पड़ेगी, अपने आप हम जिस value का battery add करेंगे, उससे double value की load add करके, उसका हम use करेंगे, उसका हम output लेंगे, अब इसमें आप दे सकते हो, अब मैं fast switching यह हम कराएंगे transistor से, जिससे हमारी जो load है, वो गलो करता रहे, यह क्या हो रह आज चार्ज रिशार कर रहे हैं, जो हमारा output है, वो double हो जा रहा है, अब मैं आपको different value के battery add करके, output दिखाऊँगा, अब मैं आपको 4 volt add करूँगा इसमें, 4 volt की supply add गेट दिया, 3.8 volt अभी है, fully charge battery नहीं है, 3.8 दिखा रहा है, वो भी 3.8 volt दिखाना चाहिए, उसे, मारा C2 भी 3.8 volt से charge है, जो मारा C1 है, वो 0 है, वो भी charge नहीं हूँ है, हम इसे switch करेंगे, अब मारा C1 है, वो भी 3.8 volt से charge हो चुका है, और C2 भी 3.8 volt से charge है, हम output अब लेंगे, दोनों का, तो जो output है, 7.6 volt अप्रोक्स आ रहा है, यह हमारा voltage doubler circuit 4 volt पे, अब हम 9 volt की बैटे करेंट करेंगे, और उसका output हम चेक करेंगे, 9 volt करेंट करेंगे, अब पर 8.6 volt आ रहा है, अब मैंचे select कर रहा है, वो कर रहा है C1, हमने भी C1 select कर रहा है, तो C1 का voltage चेक करेंगे, 8.6 volt आ रहा है, और C2, 0, अप्रोक्स 0 आ रहा है, वो last time का charge थोड़ा बचा बहा है, अब हम C2 select करेंगे, हमारा C2 भी charge हो गया, 8.6 volts है, और जो हमारा output होगा, दोनों को plus कर देगा, डबल कर देगा, 17.2, 23 volt, something आ रहा है, यह हमारा voltage जबला सरकेंगे, next हम स्विचिंग करेंगे, वो हम transistor का use करेंगे, एक circuit बनाएंगे, switching circuit, यहां लाएंगे, और captures की counting बढ़ा देंगे हम, ज्यादा capture यहां और इनकी हम switching करेंगे, जिससे जो हमारा output है, हम जो बैटरी से double volt का load चला सके, वैसे हम circuit बनाएंगे इसे, वैसे हम circuit में इसे change करेंगे, voltage double circuit, दर्याओ करेंगे, गुटिता